नमस्कार दोस्तों, welcome back to YouTube channel. तो देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने प्रीवियस वीडियो में जो बातचीत किया था वहाँ पर एक बिटकॉइन का गोल शेयर किया था, वहाँ पर लोगों का एसएल हिट हो चुका है। तो यहाँ पर 80% सक्सेस जाएंगे और 20% ऐसा होगा कि वहाँ पर या तो एसएल हिट हो या तो आप जो एसएल नहीं लगाते हो लिक्विडेट भी हो सकते हैं, ज़्यादा आपने लेवरेज लिया है। तो आज यहाँ पर बातचीत करेंगे बिटकॉइन के बारे में। बिटकॉइन के बारे में बातचीत करें तो अभी यहाँ पर बुलिश दिख तो रहा है, बट ये फेक आउट है या ब्रेकआउट है कैसे हम पता करेंगे। तो देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर बिटकॉइन का प्राइस अभी 23,342 डॉलर चल रहा है। अभी यहाँ पर एक तो सबसे पहले हमें वीकली क्लोजिंग 23,000 डॉलर से ऊपर चाहिए। दूसरी बात यह है कि यहाँ पर देखा जाए तो अभी इसका ब्रेकआउट हुआ है, अभी अभी देखा जाए 200 डेली मूविंग एवरेज का ब्रेकआउट हो चुका है, आप यहाँ पर देख पा रहे हो। अब यहाँ पर नज़र रखना है, डेली कैंडल पर भी नज़र रखना है। डेली कैंडल ज़्यादा से ज़्यादा 23,500 डॉलर से ऊपर, 23,500 डॉलर से ऊपर देता है। 5 दिन देखना पड़ेगा, 5 6 7 दिन देखना पड़ेगा, तब यहाँ पर हमें कंफर्मेशन मिलेगा कि ये ब्रेकआउट है या फेकआउट है। क्योंकि इसके पहले भी बहुत बार ब्रेकआउट तो हुआ है, बट वो एक फेकआउट निकला है। देखते हैं थोड़ा सा प्रीवियस हिस्ट्री। तो देखो फ्रेंड्स, ये मामला है फरवरी महीने का, 2022 का जो फरवरी महीना था, हम भी एक ट्रेंड में चल रहे थे। यहाँ से बाउंस बैक मिला, ये एरिया तक गए, मतलब 44,850 डॉलर, वापस से बॉटम पर आए, वापस से वही एरिया पर गए 44,815 डॉलर, और यहाँ से एक ब्रेकआउट मिला। देखो ये ब्रेकआउट दिख रहा है, बट ये निकला एक फेकआउट, आप समझ सकते हो। तो वहाँ पर जैसे फेकआउट निकला और मार्केट आ गया नीचे, क्योंकि धीरे धीरे साइडवेज तो गया, हमें लगा कि ये ऊपर चला जाएगा, बट ये ऊपर नहीं जा पाया। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि अभी आपको वेट करने की जरूरत है। यहाँ पर कम से कम डेली कितना कैंडल बना था, 3 6 9 और 10 कैंडल ऊपर बना था। ब्रेकआउट से ऊपर 10 कैंडल बनने के बाद वापस से हम नीचे आ गए, और फिर जो नीचे आया 37,000 डॉलर का जो सपोर्ट एरिया पर सपोर्ट लेता था, वहां पर सस्टेन नहीं किया प्राइस ने और ब्रेकडाउन हो गया, और बहुत बड़ा गिरावट हमें देखने को मिला 30,000 डॉलर तक, 7,000 डॉलर का डंप। तो इस बार भी यहाँ पर कुछ ऐसा नज़ारा दिख रहा है, यहाँ पर एक ब्रेकआउट तो मिला है, देखो ये ब्रेकआउट तो मिला है, बट ये हो सकता है फेकआउट, क्योंकि मार्केट के इतने मोमेंट अच्छे नहीं है, ऊपर से इतनी सारी नेगेटिव न्यूज़, ऊपर से एक तो डाउन ट्रेंड चल रहा है, इतना ज़्यादा मार्केट गिरा है तो थोड़ा सांस तो ऊपर लेगा ही लेगा। इसलिए हमें ज़्यादा बुलिश होने की कोई ज़रूरत नहीं है, हमें और वेट करने की ज़रूरत है, वेट तो करना पड़ेगा। अब यहाँ पर हमें एटलीस्ट 10 कैंडल देख लेते हैं, मैंने तो 5 का है बट 10 जितना कैंडल देख लेते हैं। अभी भले बिटकॉइन 24,000 डॉलर तक चला जाए, फोर्टी, ट्वेंटी फोर थाउजेंड डॉलर तक जाता है तो भी हम नहीं मान सकते कि बिटकॉइन का प्राइस अगेन ऊपर जा पाए, क्योंकि उतना बड़ा अभी सपोर्ट नहीं बना है। सपोर्ट बनने से पहले मार्केट उठ गया है। अब डेली कैंडल में देखो उतना बड़ा सपोर्ट नहीं बना है, मैं नहीं मानता। मेरा जो एनालिसिस है एकदम ऐसा परफेक्ट होता है, जैसे कि मेरे लिए पर्सनली मैं जो एनालिसिस देखता हूँ, जब तक बड़ा कोई सपोर्ट नहीं मिलता तब तक हम नहीं मान सकते। यहाँ पर भी देखो मार्केट उठने के लिए कितना बड़ा वीकली सपोर्ट बना था, फिर मार्केट जाके उठा था।
उसके बाद देखो सपोर्ट यहाँ पर भी बन रहा था, बट यहाँ से नीचे ब्रेकआउट हो गया था। और देखो फ्रेंड्स, इससे पहले भी बहुत बड़े बड़े सपोर्ट बने, उसके बाद ही एक अच्छा खासा हमें मोमेंट देखने को मिला है। अब यहाँ पर आपको कोई इतना बड़ा सपोर्ट देखने को नहीं मिल रहा है, ओनली ओन चार कैंडल बना है और एक बड़ा कैंडल दिख रहा है, तो हमें बुलिश होने की तुरंत जरूरत नहीं है। अभी वेट करना पड़ेगा। और आप एक रिस्क लेना चाहते हो तो twenty four thousand dollar, twenty three thousand five hundred dollar से शॉर्ट अपॉर्चुनिटी बनता है। लेवरेज लेना है only three X. Twenty five thousand dollar तक भी जाता है तो भी वहाँ से शॉर्ट अपॉर्चुनिटी बनता है। टारगेट बीस हज़ार डॉलर के अराउंड अराउंड देखना है। और हमारा लॉस कब बुक करना है, देखो लॉस बुक करने के लिए भी एक टारगेट रहता है। तो लॉस हम बुक करेंगे जब ट्वेंटी फाइव थाउजेंड डॉलर से ऊपर जाना स्टार्ट हो, मतलब दस परसेंट जितना हमारा लॉस हो सकता है, दस परसेंट जितना हमें टारगेट लेके बैठना है, दस परसेंट जितना लॉस हमें बुक करने के लिए तैयार रहना पड़ेगा, तब आप यहाँ पर शॉर्ट अपॉर्चुनिटी ओपन कर सकते हो। क्योंकि यहाँ से जैसे मार्केट गिरा तो तीन हज़ार चार हज़ार डॉलर का डंप लग जाएगा, तो सीधा सीधा हमारा तीस से पैंतीस परसेंट का प्रॉफिट हमारे सामने दिख रहा है। अभी के लिए देखो इसके पहले भी काफ़ी बार ऐसा हुआ है, मैं आपको बता दूं कितनी बार मार्केट ऐसे चलता था। तो देखो फ्रेंड्स, ये था यहाँ पर साइडवेज, ये देखो ये था साइडवेज, यहाँ पर डेली कैंडल देखते हैं तो आपके लिए आइडिया है, क्योंकि अभी मार्केट मुझे नहीं लगता कि उतना आसान ऊपर चला जाएगा। तो देखो ये था तकरीबन ये रैली से पहले, ये रैली से पहले ये मार्केट साइडवेज मूवमेंट में था। तो देखो ये मार्केट साइडवेज मूवमेंट में था, आप लोग यहाँ पर देख रहे हो, काफ़ी बार ट्राई किया, काफ़ी बार ट्राई किया, काफ़ी बार ट्राई किया। ऐसे तो देखो ऊपर काफ़ी बार जा चुका था, ये दो कैंडल ऊपर बना था, ब्रेकआउट होके ऊपर बना था, बट फिर से ब्रेकडाउन, फिर जाके एक अच्छी सपोर्ट बनाई। देखो आप देख रहे हो एक अच्छी सपोर्ट बनाई, फिर जाके मार्केट एक अच्छे लेवल पर जा पाई थी। तो ऐसे मैं भी यही देख रहा हूँ कि यहाँ पर भी एक अच्छी सपोर्ट बने, फिर मार्केट ऊपर जाए, तब हम मान सकते हैं। तो अभी के लिए मैं बेरिश हूँ, अभी मार्केट यहाँ से वापस नीचे गिर सकता है। देखो जो लोग देख रहे हैं उसमें से अस्सी परसेंट लोग समझ जाएंगे, ऐसा नहीं कि मार्केट ऊपर भाग जाएगी, हम और ज़्यादा ऊपर मार्केट भाग जाती है। मान लो यहाँ से मार्केट ऊपर भाग गई, भाग गए तो हम अट्ठाईस हज़ार डॉलर तक वेट करेंगे। अट्ठाईस हज़ार डॉलर मेजर रेजिस्टेंस, उसको जब तोड़ेगा तब हम बाइंग करेंगे। हम ऊपर से भी बाइंग कर सकते हैं, ऐसा थोड़ी ना है कि नीचे से कर सकते हैं, बट यहाँ जाके हम बाइंग करेंगे और बिटकॉइन फिर बारह हज़ार डॉलर तेरह हज़ार डॉलर जो हम देख रहे वहाँ चला गया तो हमारे पास पैसा नहीं बचेगा। अट्ठाईस हज़ार से डॉलर से ऊपर गया तो पैसा तो हमारे हाथ में है, हम कहीं भी ऐसे तो कोइन होंगे ही होंगे जो बॉटम पर होंगे, वहाँ जाके हम बाइंग करेंगे। तो अभी दोस्तों थोड़ा वेट करना पड़ेगा और करना है तो यहाँ पर शॉर्ट अपॉर्चुनिटी थ्री एक्स का लेवरेज लेके करो। Twenty three thousand three hundred fifty seven dollar पर बिटकॉइन चल रहा है, ट्वेंटी फोर चला जाता है तो भी नहीं डरना है, ट्वेंटी फाइव चला जाता है तो भी नहीं डरना है। ट्वेंटी फाइव को तोड़ देता है तो फिर लॉस बुक कर सकते हो और अट्ठाईस हज़ार डॉलर तक वेट करना चाहते हो तो आप टू एक्स का ही लेवरेज लो, ज़्यादा नहीं, ओनली टू एक्स का लेवरेज, क्योंकि मामला ज़्यादा गड़बड़ ना हो, लॉस ज़्यादा ना हो। बाकी यहाँ पर हम लॉन्ग लॉन्ग करने से कोई फ़ायदा नहीं है, लॉन्ग में तो बुरा फंस सकता है क्योंकि बारह तेरह हज़ार डॉलर का डंप लग गया तो, तो कितना सारा लॉस हो जाएगा। तो देखो फ्रेंड्स यहाँ पर चार घंटे का चार्ट लेते तो भी यहाँ पर बुलिश सिनेरियो दिख रहा है, पटे बुलिश है नहीं, फेक आउट हो सकता है। जैसे कि ये जो मूविंग एवरेज था उसको तोड़ा, ऊपर रेजिस्टेंस था उसको भी तोड़ा और अभी ये रिटेस्ट कर रहा है। देखो ये रिटेस्ट कर रहा है। अब यहाँ पर ध्यान रखना है, रिटेस्ट करता है या अगेन ट्राई करता है, वो आपको यहाँ पर नज़र रखना है। बाईस तेईस हज़ार डॉलर से नीचे आ गया और वहाँ क्लोजिंग देना स्टार्ट कर दिया, फिर तो मामला गड़बड़ है, फिर तो मार्केट नीचे ही आएगा। आज ध्यान रखो, तीन चार दिन ध्यान रखो, तेईस हज़ार पाँच सौ डॉलर से ऊपर बिटकॉइन रहता है तो ठीक है, तो चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार डॉलर तक मूवमेंट दिखा सकता है। बाकी जहाँ पर तीस हज़ार डॉलर से नीचे क्लोजिंग देना स्टार्ट कर देता है, फिर मामला गड़बड़ है, धीरे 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 करके वापस से मामला गड़बड़ हो सकता है। तो नज़र रखो, मुझे लगता है, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो को लाइक करना। देखो मेरे भाई, इसमें लॉस तो हो भी सकता है, प्रॉफिट भी हो सकता है। यहाँ पर वही अमाउंट यूज़ करें कि आपका लॉस भी हो जाए तो भी आपको कोई गड़बड़ ना हो, वैसा ही पैसा यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करे, क्योंकि कोई लाइव में कॉल ऐसे तो देता नहीं है, मैं देता हूँ, बट इसमें भी रिस्क है। मैं एक आपको मोमेंट दिखाता हूँ, क्योंकि ये फेक आउट हो सकता है, इसलिए आप, आप में से लोग क्या है कि लॉन्ग नहीं करेंगे और शॉर्ट करेंगे। अब शॉर्ट में क्या है, मान लो मार्केट ऊपर चला गया तो आपका पाँच सात परसेंट जो लॉस होता है वो लेने के लिए आप तैयार होने चाहिए, तब जाके यहाँ पर आप ट्रेड ले सकते हो। बाकी हिट हुआ तो सीधा मैं दिखा रहा हूँ अठारह हज़ार उन्नीस हज़ार डॉलर, और इस बार तो ऐसा ही होगा कि यहाँ पर भी प्राइस सस्टेन नहीं करेगा, उन्नीस हज़ार डॉलर पर प्राइस सस्टेन नहीं करेगा, क्योंकि मैंने एक रेंज बताया था यहाँ पर। डेली चार्ट लेते हैं, मैं, मैंने एक रेंज दिखाया था, मैं दिखा देता हूँ, वही मामला होगा। इस बार जो नीचे आया तो यही मामला होगा। मैं जो रेंज दिखा रहा था ए रेंज था। देखो यहाँ पर ही ट्रेंड में चल रहा था, ब्रेकआउट हुआ, बट वहाँ पर काफ़ी दिनों तक ऊपर हमें लगा कि यार मिल गया ब्रेकआउट और ऊपर जाएंगे, बट वहाँ से प्राइस रिजेक्ट हुआ और नीचे आया, बट ये जो बॉटम पर जो सपोर्ट मिलता था वो नहीं मिल पाया। तो सेम सिनेरियो वहाँ पर भी होगा। यहाँ पर जैसे यहाँ पर हमें ब्रेकआउट दिख रहा है, प्राइस सस्टेन नहीं कर पाया ऊपर, धीरे धीरे साइडवेज गया, थोड़ा बहुत ऊपर चौबीस भी गया, बट वहाँ से नीचे रिजेक्शन मिला और मार्केट गया ये बॉटम पर। तो इस बार प्राइस यहाँ सस्टेन नहीं करेगा, एक हमें डंप देखने को मिलेगा, सोलह हज़ार डॉलर हम टारगेट देख सकते हैं। जो लोग लंबा ट्रेड करना चाहते हैं, लंबा फ्यूचर ट्रेड लेना चाहते हैं, वो लोग ये देख सकते हैं। वो लॉस भी फिक्स रखना कि सात आठ परसेंट का लॉस होता है तो फिर हम लॉस बुक कर लेंगे।